नमस्ते बहुत बहुत स्वागत है आपका हम बात करने जा रहे हैं विराट कोली और रनुशका शर्मा की विराट कोली ने बीते दिनों एक बयान दिया इस बयान में कई तरह की बाते थी वेक्टिकत तोर पर पर परसनल बातें काफी सारी थी उन्होंने डिप्रेशन को लेकर बात की कि कैसे आज से 7-8 साल पहले तकरीबन वो एक ऐसी स्थिती में चले गए थे जिसे हम कहते हैं कि यह एक डिप्रेशन वाली स्टेज होती है और वहां पहुंचकर कहीं ना कहीं आप अपनी अबिलिटीज पर शक करने लगते हो तो विराट कोली ने इस बात को अपना से फेल हो गए थे टेस्स सीरीज में और फिर पूरी दुनिया यह कह रहे थी कि यार यह बड़ा बैट्समन नहीं है क्यों क्योंकि इसने इंग्लेंड में रन नहीं बनाए हालक उसके बाद जो ने दोजार अठारा में किया वह एतिहासिक था उन्होंने रंस भी बन मेंटल ट्रॉमा से गुजर रहा हूँ मैं बहुत जादा किसी चीज़ को लेकर के सोच रहा हूँ हलाकि मेंटल ट्रॉमा एक बहुत बड़ा वर्ड है लेकिन वो किसी तरह की अगर अवसाद की स्थिती में भी थे या कहीं अपनी अबिलिटीज पर डाउट था तो वहां से जो एक शक्स उन्हें खीच कर लाया वो थी उनकी पत्नी अनुशका शर्मा और उनके बारे में बहुत जादा कहा है उनको लेकर के उन्हें बहुत जादा कहा है कि अगर वो नहीं होती तो आज मैं इस थिती पर यहां पर मौजूद नहीं होता तो विराट कोली लगातार अनुशका शर्मा के बारे में वो वैसे भी कहते रहते हैं कहना भी चाहिए और वो नाराज भी बहुत जादा होते हैं जब टीम इंडिया की परफॉर्मेंस को अनुशका शर्मा से जोड़ कर देखा जाता है ऐसा पास्ट में कई बार हो चुका ह लेकिन विराट कोली हमेशा से यही मानते हैं कि उनकी परफॉर्मेंस अगर आज इतनी बेटर है तो उसके पीछे एक बहुत बड़ा और एहम योगदान अनुशका शर्मा का भी है आप किस तरह से देखते हैं इसे जरूर कॉमेंट करकर हमें बताईए बहुत बहुत शुक झाल झाल